Hello everyone, this is Rishabh Singh and I welcome you all on StudyIQ platform. मैंने आपको बताया कि हमारी सीरीज चल रही है जहां पे हम करंट अफेयर्स को समझने की कोशिश करते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहते हैं उस दिन के, और बहुत ही होलिस्टिकली और बहुत ही आसान भाषा में हम समझने की कोशिश करते हैं, ताकि इस वीडियो के एंड के बाद, जो भी वीडियो आप देख रहे हैं उस वीडियो के एंड के बाद आपकी होलिस्टिक डेवलपमेंट और होलिस्टिक नॉलेज बढ़ सके। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। हाँ, स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ बोलूँगा कि कमेंट्स ज़रूर क्या करें। मैं बार बार कहता हूँ कि जो भी डाउट हुआ करे, अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही तो भी कमेंट्स करिए, नहीं चीज़ें समझ में आ रही, कोई भी डाउट हो रहा है आप कमेंट्स करिए, क्योंकि आपके कमेंट्स को मैं मॉनिटर करता हूँ। और अभी मैं कुछ टाइम से देख रहा हूँ कि आप लोग कमेंट्स ज़्यादा नहीं कर रहे हैं, तो कमेंट्स करिए, क्योंकि कमेंट्स आप करेंगे तो फिर मुझे मुझे भी समझ में आता है कि जो मैं सीरीज़ या जो भी मैं टॉपिक्स लेके आ रहा हूँ उस वो आपके लिए यूज़फुल हो रहा है, क्योंकि ये जो टॉपिक्स हैं ये काफ़ी टेक्निकल होते हैं और मैं काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज पढ़ता हूँ, उसके बाद सब कंसोलिडेट करके आपको बहुत ही कंसाइज वे में समझाने की कोशिश करता हूँ। तो कमेंट्स वगैरह ज़रूर किया करिए, अच्छा रहता है, हमारे को हमको भी समझ में आता है कि हाँ जो भी हम सीरीज़ लेके आ रहे हैं वो आपके लिए यूज़फुल है। तो चलिए फिर सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज के हिंदू में हिंदू के आर्टिकल में ये आर्टिकल आया था, पब्लिश हुआ था और लिखा हुआ है पीछे a long view of the South Asian drama. अब अगर हम एशिया की बात करें, स्पेसिफिकली South Asian Region की, India जो एक आपका South Asian country, South Asian region का पार्ट है। अब अगर हम South Asia Region की बात करें स्पेसिफिकली, तो ये इतना ज़्यादा यहाँ पे जो कंट्रीज़ हैं उनके बीच में इतना ज़्यादा कोलैबोरेशन नहीं है। अगर हम कंपेयर करें यूरोपियन यूनियन के साथ या हम कंपेयर करें आसियान ब्लॉक के साथ, तो अगर आप यूरोपियन यूनियन देख लें, आसियान देख लें, इनके बीच में कोलैबोरेशन है, ठीक है। इनके जो ट्रेडिंग नंबर्स हैं, जो ट्रेड होता है आपस में बहुत ज़्यादा है, इनके नंबर्स अगर हम कंपेयर करें, ठीक है, आपस आपस में कनेक्टिविटी है, तो एक इंटीग्रेटेड रीजन है। पर वही बात अगर हम South Asian रीजन्स की करें या South Asian countries की बात करें, तो इस रीजन में इतने ज़्यादा कंट्रीज इंटीग्रेटेड नहीं है। कोई ना कोई ऐसे इश्यूज हैं जिसके वजह से आपस में जो है चीज़ें उस ट्रैक पे नहीं आ पाई हैं, जब से आ, बहुत सालों की बात है, नहीं कि अभी ऐसे रिसेंटली बात है। अब इसके क्या क्या रीजंस हैं, क्यों South Asian countries जो हैं, South Asia का जो रीजन है वहाँ की जो कंट्रीज़ है वो इंटीग्रेटेड नहीं है, क्या क्या इश्यूज हैं और किस तरीके से इस रीजन को इंटीग्रेट करने में, कोलैबोरेट करने में, ट्रेडिंग के टर्म्स में India का रोल हो सकता है और India किस तरीके से इस रीजन को इंटीग्रेट कर सकता है। क्योंकि अगर हम South Asia Region की बात करें तो यहाँ पे चाइना अपना जो प्रेजेंस है वो कहीं ना कहीं डालने की कोशिश कर रहा है, चाहे वो श्रीलंका की बात हो जाए, चाहे वो नेपाल की बात हो जाए, चाहे वो भूटान की बात हो जाए, चाहे वो बांग्लादेश की बात हो जाए, पाकिस्तान का आपका, आपका तो पता ही उनका सीपैक जो है। तो इस रीजन में जहां पे पहले India को एज अ सोल अथॉरिटी माना जाता था, नॉट अथॉरिटी, अथॉरिटी एक वर्ड रॉन्ग वर्ड है, पर एक एक ये एशिया जो South Asian Region है यहाँ पे India का डोमिनेंस हुआ करता था, पर ये डोमिनेंस को चैलेंज किया जा रहा है चाइना के द्वारा। अपना जो प्रेजेंस है वो चाइना द्वारा, चाइना अपना बढ़ा रहा है इस रीजन में। तो इन्हीं सब चीज़ों की वजह से ये जो रीजन है वो इतना ज़्यादा कोलैबोरेट नहीं हो पा रहा है, इतना ज़्यादा इंटीग्रेट नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं सारी कंट्रियां कुछ ना कुछ इसके रिपरकशंस देख रहे हैं। क्योंकि अगर हम यूरोपियन यूनियन की बात करें तो अगर किसी एक कंट्री में या किसी एक देश को कुछ भी इश्यूज होते हैं तो वहां पे ट्रेडिंग है, वहां पे कोलैबोरेशन है, सारी चीज़ें हैं, सब रिजॉल्व हो सकता है, पर वो सेम रेप्लिका आपका South Asian Region में नहीं हो सकता है। तो इस आर्टिकल का जो ऑब्जेक्टिव है या जो समराइजेशन है वो यही है कि क्यों जो South Asia Region है वो इतना इंटीग्रेटेड नहीं है, किस तरीके से ये कोएग्जिस्ट कर सकते हैं जो भी कंट्रीज हैं आपस में, और India का क्या रोल हो सकता है कि किस तरीके से एक तो चाइना का प्रेजेंस इस रीजन में कम करें, जैसे पहले था, पहले चाइना का एज सच रीजन इतना प्रेजेंस नहीं था, पहले यहाँ पे India का ही प्रेजेंस था, अब उस प्रेजेंस को चैलेंज कर रहा है चाइना और बहुत ही अच्छे वे में चैलेंज कर रहा है। तो सबसे पहले तो India को किस तरीके से ये चैलेंज टैकल करना चाहिए और साथ ही साथ India जो अपनी करंट पॉलिसीज है उससे किस तरीके से इस रीजन को साथ में ला सकता है, साथ में इंटीग्रेट कर सकता है। अब चाहे वो मिलिट्री एक्सरसाइजेज हो जाए, चाहे वो इकोनॉमिक कोऑपरेशन हो जाए, चाहे वो कनेक्टिविटी हो जाए, क्योंकि अगर ये सारे रीजन्स जितने इस रीजन में जितने भी देश हैं, अगर इनके बीच में ट्रेडिंग होगी, कनेक्टिविटी होगी, तो कहीं ना कहीं इकोनॉमिकली India को भी फायदा होगा और साथ ही साथ जितने भी छोटे देश हैं South Asia Region में उनको भी होगा। तो ये सारी चीज़ें समझेंगे। ये इस इस आर्टिकल छोटा सा समराइजेशन था, मैंने आपको समझा दिया। अब हम फर्दर पूरा निटी ग्रिटी में इस आर्टिकल के समझेंगे। तो सबसे पहले तो ये समझ लो कि अगर हम South Asia Region की बात कर रहे हैं तो ये आठ देश आते हैं, ठीक है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है India, India के बाद पाकिस्तान है, पाकिस्तान के बाद अफगानिस्तान आता है, अफगानिस्तान के बाद श्रीलंका है, बांग्लादेश है, मालदीव है, नेपाल और भूटान है। तो कहीं ना कहीं ये आठ देश आपके सार्क को भी फॉर्म करते हैं। आपने शार्क नेशन का नाम सुना होगा ना, सार्क, ये भी फॉर्म करते हैं। अब ये जो आठ देश आप देख रहे हैं इसमें India एकमात्र ऐसा देश है जहां पे डेमोक्रेसी पचहत्तर सालों से चल रही है। पाकिस्तान में आपको पता है क्या हाल है, वहां पे पूरी तरीके से कभी मिलिट्री रूल आ जाता है, कभी सो कॉल्ड डेमोक्रेसी आ जाती है। और वहां पे डेमोक्रेसी का आलम यह है कि आज तक पाकिस्तान का कोई भी प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर अपना टर्म पूरा ही नहीं कर सका। यानी कि जो पांच साल का टर्म होता है वो पांच साल का टर्म कोई भी प्रधानमंत्री या कोई भी प्रेसिडेंट पूरा ही नहीं कर सका है। बीच में कुछ ना कुछ इश्यूज हो जाते हैं, या तो किसी प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर का असैसिनेशन हो जाता है, उन्हें मार दिया जाता है, या जो उनकी फौज है या जो मिलिट्री है, जो आर्मी है, वो अपना मिलिट्री रूल लगा देती है। तो पाकिस्तान में तो डेमोक्रेसी का कोई नामो निशानी नहीं है। अफगानिस्तान की स्थिति आपको पता ही है कि बहुत सालों से यहाँ पे सिविल वॉर हो रहा है। पहले यहाँ पे तालिबान का रूल था, फिर 2001 में यहाँ पे यूएस ने इन्वेड किया, फिर 2001 से लेकर 2021 तक कुछ हम ग्लिम्स देख रहे थे डेमोक्रेसी की, कुछ चीज़ें सुधार हो रही थी अफगानिस्तान में। India ने अपना बहुत सारा इन्वेस्टमेंट लगाया था ताकि अफगानिस्तान के अफगानिस्तान जो है वो डेवलप हो सके। पर 2021 में आप सबको पता है कि यूएसए कैसे अफगानिस्तान से भागा और किस तरीके से तालिबान ने कैप्चर कर लिया और तालिबान 2.0 और उनकी जितनी भी पॉलिसीज आप देख रहे हैं कुछ खास एज सच डिफरेंस नहीं है। सिर्फ तालिबान 2.0 की बात करें तो उनको शायद diplomacy आ गई है। Back in 1996 they don't have the knowledge of exact what is diplomacy. शायद 2021 तक आते आते उनको कुछ diplomacy का अंदाज़ा हो गया है, पर अगर ऑन एन एवरेज देखा जाए तो वैसे ही नियम है, फीमेल्स की या वुमेन एजुकेशन वहाँ पे बैन कर दिया है, गाने बैन कर दिए हैं, जो भी उनके लॉज हैं वैसे ही कर रहे हैं। तो अफगानिस्तान का तो हाल आपको पता ही है। श्रीलंका में भी बहुत टाइम बहुत टाइम तक सिविल वॉर हुआ था, ठीक है, एलटीटी और श्रीलंकन गवर्नमेंट के बीच में बहुत ज़्यादा सिविल वॉर हुआ था। यहाँ भी आर्टिकल थर्टीन ए का कुछ इश्यूज चलते रहते हैं। अभी इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो इस श्रीलंका में भी कुछ खास एज सच डेमोक्रेसी या रिपब्लिक रहा नहीं है। फिर अगर हम बांग्लादेश की बात करें तो 1971 में फॉर्म हुआ था, फिर 1975 में जो इनके पहले प्रधानमंत्री थे जो पावर में आए थे, उनकी पूरी फैमिली को असैसिनेश असैसिनेट किया गया था इन्हीं की आर्मी के द्वारा। तो यहाँ भी इश्यूज हो ही रहे हैं बांग्लादेश में भी। मालदीव में भी बहुत मिलिट्री रूल्स आते रहते हैं। ऑपरेशन कैक्टस हुआ था बैक इन 1985, जहाँ पे India इंडियन आर्मी ने बचाया था मालदीव को कि वहाँ पे एक मिलिट्री कू हुआ था, अटेम्प्ट किया गया था, उसको सर्वाइव किया था। नेपाल और भूटान में आपको पता है कि मोनार्की है। तो अगर हम इस रीजन में India को छोड़ दें तो किसी भी देश में ना कोई प्रॉपर डेमोक्रेसी है, ना बहुत ज़्यादा कोई चेक एंड बैलेंसेज है। तो इस वजह से इस रीजन में जो India का रोल है <clears throat> वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब साथ ही साथ एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि जितनी भी South Asian Region की जो कंट्रीज़ हैं, अब अगर हम इनकी बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर हम सिविलाइजेशन की बात कर लें, ठीक है, <clears throat> साथ ही साथ हम रिलीजन्स की बात कर लें, लैंग्वेजेस की बात कर लें, कल्चर ट्रेडिशन की बात कर लें, हाँ बहुत ज़्यादा सिमिलर नहीं है, पर ऐसा है कि हम को रिलेट कर सकते हैं। अगर हम इस रीजन की बात करें तो स्पोर्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्रिकेट एक ऐसा स्पोर्ट्स है जहाँ पे बहुत लोग यूनाइट होते हैं। अगर India पाकिस्तान का मैच होता है तो आप देखते हैं कि शायद हॉटस्टार पे करोड़ों के ऊपर वो लाइव चला जाता है, और इसलिए आईसीसी जो है वो कई बार India पाकिस्तान के मैचेस कराता है, क्योंकि आईसीसी को भी पता है कि एक बहुत बड़ी अमाउंट की जनता जो है वो India पाकिस्तान का मैच देखेगी। तो अगर हम सिविलाइजेशन की बात कर लें, रिलीजन की बात कर लें, लैंग्वेजेस की बात कर लें, ठीक है, कल्चर्स की बात कर लें, ट्रेडिशंस की बात कर लें, तो आपस में बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी है। और इतनी सिमिलैरिटी होने के बाद भी इस रीजन की जो कंट्रीज हैं, इस रीजन की जो कंट्रीज हैं वो आपस में इंटीग्रेट या कोलैबोरेट नहीं कर पाई हैं। तो अभी तो मैंने आपको बताया कि कौन से देश हैं और इसमें क्यों India का रोल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भाई India एक ऐसा देश है जहां पे एक स्टेबल गवर्नमेंट रहती है, ठीक है, यहाँ पे इस तरह का एक प्रॉपर चेक एंड बैलेंसेज है, इकोनॉमिकली हम काफ़ी ग्रो कर रहे हैं, technology wise, startup wise, IT sector wise. तो इस वजह से India का प्रेजेंस, India का रोल इस रीजन को इंटीग्रेट करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब पर सवाल ये उठता है कि इन सभी देशों के <clears throat> इन सभी देशों में अगर इतनी सिमिलैरिटी है, चाहे वो सिविलाइजेशन सिमिलैरिटी हो, be it religious similarity, be it language similarity, be it culture और ट्रेडिशनल सिमिलैरिटी, उसके बाद भी इस रीजन में बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी नहीं आई है, कहीं ना कहीं कुछ टर्मोइल ही रहा है, चाहे पाकिस्तान की बात करें चाहे अफगानिस्तान की बात करें। तो ऐसा क्यों हुआ है, अब उसको हम समझेंगे। पहले तो ये देखिए कि अगर हम इस रीजन में एक स्पेसिफिक देश की बात करें जिसके वजह से टर्मोइल या अनस्टेबिलिटी रहा है, तो वो एकमात्र देश है। ऐसा नहीं कि सिर्फ वही देश है, पर हाँ इंपॉर्टेंट रीजन है पाकिस्तान।
अब पाकिस्तान की बात कर लें तो भाई पाकिस्तान जो है अपना ट्रेड रूट, अपना जो रोड रूट है वो India को नहीं अलाउ करता है कि भाई India जो है अफगानिस्तान के साथ ट्रेड करे, क्योंकि भाई पाकिस्तान ये नहीं चाहता है कि जो India का प्रेजेंस है वो अफगानिस्तान में बढ़े, क्योंकि अगर अफगानिस्तान से रूट मिल जाएगा तो ईजिली जो है, ईजिली जो है India, India अपनी कनेक्टिविटी या ट्रेड रूट्स बढ़ा सकता है सेंट्रल एशिया के साथ। और ये सारी चीजें जो पाकिस्तान है भाई क्यों ही चाहेगा। देखिए पाकिस्तान जब से, जब से मुल्क बना है, जब से एक मुल्क बना है सैंतालीस से, तब से इनकी गलतफहमी रही है कि ये India के एक सोल कंपटीटर है या India और पाकिस्तान एक कंपटीटर है। शायद सैंतालीस या फिफ्टीज़ या सिक्सटीज़ के डेकेड्स में होगा, पर बीस पच्चीस सालों में पाकिस्तान बहुत ज़्यादा पीछे छूट गया India से। और India चाहे इकॉनमी की बात कर लें, चाहे हम टेक्नोलॉजी की बात कर लें, चाहे हम प्राइवेट सेक्टर की बात कर लें, चाहे हम पावर्टी की बात कर लें, चाहे हम सोशल स्कीम्स की बात कर लें, सोशल सेक्टर की बात कर लें, हर लिहाज से जो India है वो बहुत ज़्यादा आगे चला गया। पर यह बात पाकिस्तान की अथॉरिटी और इवन इनकी जनता को भी नहीं समझ में आता। इसी वजह से ये विराट कोहली और बाबर आजम को कंपेयर करते रहते हैं। I don't know why क्यों कंपेयर करते हैं यार, मतलब ठीक है Babar is a very good batsman, but Virat Kohli is Virat Kohli, मतलब क्या ही करें। तो इनको ये गलतफहमी रहती है हमेशा से कि India और जो पाकिस्तान है वो एक कॉम्पिटिटर है India का। इस वजह से इसी चीज़ में, इसी ईगो में ये लोग कुछ भी इस तरह का जो अगर कुछ अप्रूवल या कुछ ऐसा पेश किया जाता है India के द्वारा तो इसको ब्लॉक कर देते हैं। जैसे अफगानिस्तान का एग्जांपल है, मैंने आपको बता दिया कि भाई अफगानिस्तान से हम इजीली ट्रेड कर सकते हैं विया पाकिस्तान, इससे पाकिस्तान को भी फायदा होगा, अफगानिस्तान की भी फायदा होगा। पर भाई पाकिस्तान को अपना ईगो है कि भाई हम, हम अफगानिस्तान में प्रेजेंस नहीं चाहते हैं, तो इस वजह से अफगान, इस वजह से अफगानिस्तान के लिए ईरान का वो आपका जो चाबहार पोर्ट है उस पर कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है, वो सारा चीज़ें चल रही कि एक अल्टरनेट हुआ, एक अल्टर, अल्टरनेट रूट जो है वो ईजाद किया जाए। तो इस वजह से सबसे इंपॉर्टेंट रीजन जो है इस South Asia रीजन में वो आपका है पाकिस्तान, कि भाई पाकिस्तान का ये है कि इनको कोई भी, कुछ भी ऐसी चीज़ होती है इसको ब्लॉक कर देते हैं। अब सार्क की बात कर लें, सार्क एज अ नेशन, ठीक है, जो सार्क एज एन ऑर्गेनाइजेशन है ये एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजेशन था, ठीक है, इसमें चाइना नहीं था, इसका, इस ऑर्गेनाइजेशन का जो पार्ट है वो चाइना नहीं है। इस वजह से इस ऑर्गेनाइजेशन में India जो है वो अपना बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता था और जितने भी South Asia देश हैं उनके साथ इंटीग्रेट कर सकता था और यहां पे एक, एक इंपॉर्टेंट रोल अपना प्ले कर सकता था। पर इस सार्क मीटिंग में हर बार जो भी पेश किया जाता था, जो भी प्रपोजल्स किए जाते थे, वो भाई पाकिस्तान के द्वारा ब्लॉक कर दिए जाते थे। इस वजह से सार्क का जो ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग्स है वो बहुत ज़्यादा नहीं होती है। इस वजह से India ने जो अपना फोकस है वो सार्क से हटा के बिम्स्टेक पे कर दिया। ठीक है, आपको बिम्स्टेक के बारे में पता होगा ना, आपने नाम सुना होगा। अब आपको कमेंट करके बताना है कि बिम्स्टेक में कितनी कंट्रीज हैं, ठीक है, और उन सारी कंट्रीज के नाम भी बताने हैं। आप लोग ऐसे कमेंट करोगे नहीं, जब तक मैं आपको टास्क नहीं दूंगा ना तब तक आप लोग नहीं करते हो। तो बिम्स्टेक कितनी कंट्रीज है और कौन कौन से नाम है ये आपको बताना है, ठीक है। तो सार्क जो एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये देखिए आपके यूपीएससी के मेंस में काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है कि SAARC as an organisation why it failed और why it is not able to up to the mark, ठीक है। तो उसका सबसे बड़ा रीजन क्या है? उसका सबसे बड़ा रीजन है भाई पाकिस्तान ने जितने भी प्रपोजल्स हैं वहां पे ब्लॉक करके बैठ जाता है। तो एक तो रीजन हो गया पाकिस्तान। <clears throat> अब एक रीजन है, एक रीजन ये है कि जो छोटी जो छोटे देश हैं, चाहे बांग्लादेश की बात कर लें, ठीक है, श्रीलंका की बात कर लें, नेपाल की बात कर लें, मालदीव्स की बात कर लें, इनकी गवर्नमेंट्स को लगता है, इनकी अथॉरिटीज को लगता है कि India एक बिग ब्रदर की तरह रोल कर रहा है, ठीक है, India एक बिग ब्रदर की तरह बिहेव कर रहा है। अब जो बड़े भाई होते हैं, अगर हम भारत में बात करें, जो बड़े भाई होते हैं उनका थोड़ा डोमिनेंस होता है कि छोटे भाई से कहते हैं यार ये कर लो, पानी ले आओ, रिमोट चेंज कर दो, टीवी लगा दो, तो एक ऐसा एटीट्यूड होता है। हालांकि मैं भी एक बड़ा भाई हूँ पर मैं ऐसे नहीं करता हूँ, पर एक बात बता रहा हूँ कि एक ऐसी इमेज रहती है, सिमिलैरिटी रहती है। तो इसी वजह से जो छोटे देश हैं, बांग्लादेश हो गया, ठीक है, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, भूटान नहीं है उतना, नेपाल हो गया, श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया, इनकी सरकारों को लगता है कि शायद जो India है वो बिग ब्रदर की तरह, बिग ब्रदर का एटीट्यूड प्ले कर रहा है और वो उनको बता रहा है कि किस तरीके से होना चाहिए, किस तरीके से नहीं करना चाहिए। जैसे जब नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम हुआ था तो India के द्वारा बोला गया था कि मधेसी कम्युनिटीज़ को वहाँ पे कुछ आप ज़्यादा प्लेस जो है वो पॉइंट्स दें या प्लेस करें कॉन्स्टिट्यूशन में, थोड़ा उनको प्रिविलेजेस दें। तो इस वजह से थोड़ा बहुत रिफ्ट हुआ था India, India और नेपाल के बीच में। इसी तरीके से अभी जो मालदीव्स में चल रहा है, मालदीव्स में जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो प्रो India कही जा सकती है और वहीं जो अपोजिशन के लीडर हैं वो एक प्रो चाइना है। तो इस तरीके से ये एक जो एटीट्यूड देखा जाता है छोटे देशों में कि India एक बिग ब्रदर की तरह उनको देखते हैं, तो ये चीज़ भी एक कहीं ना कहीं रीज़न है। हालांकि इस पर India ने कई बार कुछ पॉलिसीज़ भी निकाली और कई बार स्पेसिफिकली बोला भी है कि भाई हम सिर्फ आपकी मदद करना चाहते हैं। और इसी वजह से जब श्रीलंका में इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ तो सबसे पहले India ने मदद करी। अफगानिस्तान की बात कर लें, <clears throat> चाहे जब उनके पास, जब तालिबान का रूल आया था, खाने वाने के इतने इशू थे तो वीट्स जो है सारा हमने India ने भिजवाया। फिर जब कोविड पैंडेमिक आया था तो वैक्सीन मैत्री के द्वारा जितने भी South Asian, South Asian की जो कंट्रीज है उनको वैक्सीन फ्री में प्रोवाइड की गई थी। तो ये सारी चीज़ों पे India ने काम किया, पर ये एक रीज़न है जो इनके जो छोटे देश हैं उनके दिमाग में चीज़ रहती है। तो इसी को काउंटर करने के लिए जो India की एक पॉलिसी है जिसे कहते हैं India's Neighbourhood पॉलिसी, ये जो इंप्लीमेंट किया गया था। इससे पहले बैक इन नाइंटीज़ एक पॉलिसी आई थी। तो अगर हम India's Neighbourhood फर्स्ट पॉलिसी की बात करें तो इसमें क्या है, इसमें यह है कि भाई हम अब सबसे पहले अपने neighbors की मदद करेंगे। ये 2014 में लॉन्च हुआ था, ठीक है, ये इस, इसका इनिशिएटिव आपका 2014 में हुआ था, 2014 में। और ये कहीं ना कहीं एक रिवैम्प पॉलिसी है, आपने नाम सुना होगा गुजराल डॉक्ट्रीन का, ठीक है, बैक इन गुजराल डॉक्ट्रीन उनका भी यही, उन, उनका भी यही इनिशिएटिव था कि हमें जो है अपने neighbors की मदद करनी है और जब हम neighbors की मदद करेंगे तो हम इन रिटर्न कुछ भी फेवर या कुछ भी हेल्प नहीं एक्सपेक्ट, एक्सेप्ट कर रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं। हम सिर्फ, आप हमारे नेबर हैं, हम आप हमारे पड़ोसी हैं, हमारे पास शायद ऐसी कैपेबिलिटी, भारत के पास ऐसी कैपेबिलिटी कि हम आपकी मदद कर सकते हैं, तो हम बस उस वे में आपकी मदद कर रहे हैं।
तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉलिसी है India's Neighbourhood पॉलिसी। तो अभी तक हमने क्या देखा, अभी तक हमने ये देखा कि क्यों, किस वजह से जो South Asia Region countries है वो इंटीग्रेटेड नहीं, उसमें एक दो रीजन है, एक तो पाकिस्तान सबसे बड़ा रीजन है और साथ ही साथ एक छोटी कंट्रीज है उनके अंदर ये उनके अंदर ये शंका है कि शायद India जो है वो एक बिग ब्रदर का एटीट्यूड प्ले कर रहा है। तो इसीलिए इन सबको चीज़ों को काउंटर करने के लिए जो बिग ब्रदर का मैंने आपको बताया, उसके लिए back in nineties Gujral doctrine form हुआ था, जिसमें यह था कि हम अपने पड़ोसी देशों की मदद करेंगे और रिटर्न और इन रिटर्न हम कुछ भी फेवर या ऐसी चीज़ें एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इसी को रिवैम्प पॉलिसी किया गया था और नाम दिया गया था 2014 में India's Neighbourhood फर्स्ट पॉलिसी। और इस ये जो पॉलिसी है India's Neighbourhood फर्स्ट पॉलिसी, इसके पर्पसेस क्या हैं, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, ये भी देख लीजिए, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जीएस पेपर टू में। आपसे पूछा जा सकता है कि किस तरीके से जो India की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है वो क्यों इंप्लीमेंट की गई। इसका रीजन ये था कि जितने भी आपस के देश हैं, जितने भी पड़ोसी देश हैं, उनको ये नहीं लगना चाहिए कि India कुछ ऐसा बिग ब्रदर का एटीट्यूड प्ले कर रहा है। इसी वजह से जो वैक्सीन मैत्री हमने जितने भी South Asian Region उनको फ्री में वैक्सीन प्रोवाइड करी। नेपाल में कुछ इशू होता है या श्रीलंका में कुछ इशू हुआ अभी इकोनॉमिक क्राइसिस, तो वहाँ पे India ने इतनी ज़्यादा एड्स भेजी। अफगानिस्तान में हम इतने खाने भेज रहे हैं। अगर भूटान की बात करें तो भूटान से हम हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी परचेज करते हैं, परचेज करते हैं और ऐसा नहीं कि उस हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का जो रेट है उसको हम बढ़ाते नहीं, अभी रिसेंटली बढ़ा भी दिया है इंडियन सरकार ने। तो काफ़ी सारी सारी ये जो चीज़ें हो रही हैं ये आपका India's Neighbourhood फर्स्ट पॉलिसी के तहत हो रही हैं। तो आपको ये जानना होगा कि ये क्या पर्पस है, क्या ऑब्जेक्टिव है इसका। तो अगर हम सबसे पहले बात करें, सबसे इंपॉर्टेंट है कनेक्टिविटी। भाई अगर कनेक्टिविटी हो जाएगी तो आराम से रिसोर्सेज का, एनर्जी का, गुड्स का, लेबर का और इंफॉर्मेशन का ये जो फ्लो है ये बहुत ज़्यादा ईजिली हो सकता है, क्योंकि आप मानते हैं कि ट्रेड अगर रिसोर्सेज हो, लेबर हो, ठीक है, गुड्स हो, एनर्जी हो, ये ऐसी चीज़ें हैं जो फ्यूचर में काम आनी पड़ आएगी ही आएगी। साथ ही साथ इंफॉर्मेशन, जैसे क्लाइमेट चेंज पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन शेयर की जा सकती है, जैसे अभी पाकिस्तान में डिवास्टेटिंग फ्लड्स आए थे, ठीक है, तो अगर आपस में कनेक्टिविटी रहती, आपस में ये जो इंफॉर्मेशन शेयरिंग, शेयरिंग मेथड होता, तो इससे हम सारी चीज़ें क्या पता रोक सकते थे, या हम रोक नहीं सकते तो हम तैयार हो सकते हैं। तो इस वजह से कनेक्टिविटी सिर्फ रोड की कनेक्टिविटी इंपॉर्टेंट नहीं है, कनेक्टिविटी मींस आपकी रिसोर्सेज की कनेक्टिविटी, एनर्जी की कनेक्टिविटी, क्योंकि भैया क्लाइमेट चेंज, फॉसिल फ्यूल्स जो है, अगर हम South Asia Region की बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड सिटीज़ है, तो क्लाइमेट चेंज से टैकल करने के लिए हमें अपने एनर्जी ट्रांजिशन करने हैं, सिर्फ India में नहीं, क्योंकि भाई ऐसा नहीं ना कि पोल्यूशन सिर्फ बॉर्डर, बॉर्डर पार करके नहीं आएगा, ऐसा नहीं कहेगा कि अच्छा India में तो रिन्यूएबल एनर्जी हम यहाँ पे नहीं आएंगे, हम हम बांग्लादेश जा रहे हैं, पाकिस्तान जा रहे हैं, ऐसा तो नहीं होगा। तो इसी वजह से connectivity is not related to only roads और networks, it is related with the resources, it is related with the energy, goods, labour and most important information across border. तो कनेक्टिविटी एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। साथ ही साथ जितने भी इश्यूज हैं, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया कि बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, मालदीव्स हो गया, कुछ इनके इश्यूज हैं, इनको लग रहा है कि शायद India एक बिग ब्रदर का एटीट्यूड प्ले कर रहा है, तो उनके साथ बैठ के जो भी इश्यूज हैं, कंसर्न्स हैं, उसे सॉल्व करें, रिजॉल्व करें। क्योंकि भाई बातचीत से, बातचीत यानी कि जो डायलॉग है, इससे सारे रिलेशन, इससे सारी जो भी इश्यूज रहते हैं या कंसर्न्स रहते हैं वो कहीं ना कहीं सॉल्व हो सकते हैं। फिर इकोनॉमिक कोऑपरेशन, इस रीजन को अगर ग्रो करना है, इस रीजन को अगर ग्रो करना है, इस रीजन को अगर ग्रो करना है तो इकोनॉमिक कोऑपरेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। और लास्ट में आपका मिलिट्री एंड डिफेंस कोऑपरेशन। अब अगर हम बात करें जो मिलिट्री एक्सरसाइजेज होती है वो बेसिकली होती है कि एक कोई स्ट्रॉन्गर देश है, ठीक है, और एक आ, दूसरे देश से प्रैक्टिस कर रहा है। जैसे अगर हम India India की आर्मी की एक्सरसाइजेस की बात करें तो रशिया के साथ होता है, यूएसए के साथ होता है, फ्रांस के साथ होता है। तो यहाँ से हमें चीज़ें पता चलती है कि हाँ, जब टफ कंडीशंस होगी, जब वॉर होगा तो हम कैसे हम कैसे आ, उसको टैकल कर सकते हैं। पर अगर हम South Asia Region की बात करें तो India जो है वो बांग्लादेश के साथ भी एक्सरसाइज करता है, नेपाल के साथ भी है, मालदीव के साथ भी, श्रीलंका के साथ भी है। तो ये कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम जितने भी छोटे देश हैं उनको बता रहे हैं कि अगर आपके पास या ऐसी कोई टफ सिचुएशन आती है तो आप कैसे उससे टैकल कर सकते हैं। तो ये आपका पर्पस है, ऑब्जेक्टिव है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि South Asia Region में India को अगर अपना प्रेजेंस होल्ड करना है, स्ट्रॉन्ग करना है और चाइना के प्रेजेंस को अगर काउंटर करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि India को इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा ग्रो होना पड़ेगा। India को अपनी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी ताकि एक अश्योरेंस प्रोवाइड कर सके India कि हाँ, हमारी इकॉनमी इतनी ज़्यादा स्ट्रांग है कि आपस के आप आस पड़ोस में जितने भी छोटे देश हैं उन पे कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी इश्यूज आती है तो India सबसे पहले आगे आएगा हेल्प करने के लिए। और ये कैसे हो सकता है जब India की खुद की इकॉनमी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होगी। अभी हम डेवलपिंग इकॉनमी, हमारी जो इकॉनमी ग्रो कर रही है, पर ये जो ग्रोइंग इकॉनमी है इसे और ज़्यादा बढ़ाना है, ग्रोथ रेट को डबल डबल डिजिट्स में लेके जाने हैं और ये कंटिन्यूसली करना है, तब जाके हम आने वाले सालों में, हम आने वाले डेकेड्स में South Asia Region को इंटीग्रेट कर सकते हैं। और इस इंटीग्रेशन में India का रोल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि India एक ऐसा देश है जहां पे पचहत्तर सालों से डेमोक्रेसी है। यहाँ पे भले ही पॉलिटिक्स, राजनीति काफ़ी ज़्यादा खराब है, पर जनता का फैसला आ जाता है, इलेक्शंस हो जाते हैं, तो फिर जो भी रूलिंग पार्टी रहती है वो सीट छोड़ती है। और यहाँ पे जो पावर ट्रांसफर है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है अगर हम और देशों से कंपेयर कर लें तो। इसी वजह से India की डेमोक्रेसी, India की इकोनॉमी, India की आ, <clears throat> India का सॉफ्ट पावर, ये एक ऐसे इंपॉर्टेंट टूल्स हैं जिससे India इस रीजन को इंटीग्रेट कर सकता है, चाहे वो इकोनॉमिकली हो जाए, चाहे वो कनेक्टिविटी वाइज हो जाए, चाहे वो डायलॉग वाइज हो जाए। और साथ ही साथ India खुद भी इकोनॉमिकली ग्रो करेगा, इस रीजन को भी ग्रो करेगा, और इसी तरीके से चाइना का जो इंटरफेरेंस है वो इस रीजन में India जो है वो काउंटर कर सकता है। तो ये था पूरा इस आर्टिकल का समराइजेशन।
मैंने आपको पूरा स्टैटिक से चीजें बताई कि South Asia क्यों, जो South Asia एक रीजन एज अ रीजन है वो क्यों इंटीग्रेटेड नहीं है, क्या रीजन है और किस तरीके से India अपनी जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है उसको और अच्छे से इंप्लीमेंट कर सकता है और क्या-क्या प्रोविजंस हैं, क्या-क्या इनिशिएटिव्स लिए गए नेबरहुड नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी में, वो भी मैंने आपको बता दिया, और क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं ये भी मैंने आपको बता दिया। ये मेंस के पर्सपेक्टिव से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ मैंने आपको एक टास्क दिया कि आपको बताना है कि बिम्स्टेक में कितनी कंट्रीज हैं और उन कंट्रीज के सभी के सभी नाम आपको बताने हैं। तो ये टास्क जरूर से कमेंट्स में पिन डाउन करिएगा, मैं जानना चाहूंगा कि कितने लोग इसका आंसर देते हैं और सही देते हैं। गूगल मत करिएगा, अगर आपको पता है तो आप करिएगा, नहीं होगा तो गूगल करके बता दीजिएगा मैंने गूगल किया है, ठीक है। तो ये था पूरा आर्टिकल, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आएगा, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। मैंने कोशिश करी कि आपको बहुत ही आसान भाषा में समझा दूं। सेशन को एंड करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन दूंगा कि भाई आपको स्टडी आईक्यू के कोर्स में एनरोल करना है, चाहे वो यूपीएससी हो जाए, चाहे वो स्टेट पीएससी हो जाए, चाहे वो दोनों का कॉम्बो हो जाए, आप एनरोल कर सकते हैं। बस आपको मेरा कोड लगाना है आर एस लाइव। जैसे ही मेरा कोड आप इंडक्ट करोगे you will be able to purchase this combo course at the price of two one triple nine. So गलती से ये प्राइस मत पे कर देना, मेरा कोड लगा देना। मेरा कोड है R S live and you will be able to purchase this combo course at a discounted price. तो ये छोटी सी इंफॉर्मेशन देनी थी। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।